नमस्कार, welcome to Wifi Knowledge World. अगर आप पॉलिटेक्निक या बीटेक के स्टूडेंट हैं तो कभी ना कभी आपने अप्रेंटिसशिप के बारे में तो सुना ही होगा। अप्रेंटिसशिप को ही शॉर्ट में अप्रेंटिस बोला जाता है। तो इस वीडियो में आज पूरा कंप्लीट हम ये बताने वाले हैं कि अप्रेंटिस होता क्या है और इसका पर्पज क्या होता है। तो दोस्तों, अप्रेंटिस गवर्नमेंट द्वारा चलाया जा रहा एक ट्रेनिंग प्रोग्राम होता है जिसमें आपको एक साल का वर्क एक्सपीरियंस दिया जाता है। आपको ट्रेनिंग के माध्यम से वर्क एक्सपीरियंस दिया जाता है, काम करने के तरीके सिखाया जाता है कि इंडस्ट्री में आखिर वर्क कैसे किया जाता है। इंडस्ट्री में जब आप जाते हो तो कैसे वहाँ पे वर्क होता है, किस तरीके से आपको वहाँ पे काम करना होता है, कैसा एनवायरनमेंट होता है, ये बातें आपको वहाँ पे सिखाई जाती हैं। क्योंकि दोस्तों, मैंने ये अप्रेंटिसशिप बोर्ड की वेबसाइट को ओपन कर रखा है और जहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका मोटो है सशक्त युवा समर्थ भारत। दोस्तों, ये बात सही है कि जिस कंट्री के युवा सशक्त होंगे, एम्पावर्ड होंगे, वहाँ की जो इकोनॉमिक कंडीशन होगी वो बेहतर होगी, वो देश समर्थ बनेगा। तो दोस्तों, इसमें बेसिकली आपको एक साल की ट्रेनिंग कराई जाती है। अब इसमें प्रोसेस होता क्या है, इसमें आपको बेसिकली एक इनरोलमेंट कर देना होता है जो आप किसी भी टाइम पर कर सकते हैं। इनरोलमेंट करने के बाद जब आप इसमें इनरोल्ड हो जाते हैं तो एक रोजगार मेला लगता है। अब दोस्तों, होता क्या है कि इसकी सूचना आपको इसी वेबसाइट पे आपको दी जाती है। तो जॉब फेयर फॉर अप्रेंटिस ये लिखा हुआ आप देख रहे हैं, ये जो जा रहा है जॉब फेयर फॉर अप्रेंटिस, ये दोस्तों इसी तरीके का मेला लगता है, जैसे फाइव टू सिक्स जनवरी है, इसी तरीके से अलग-अलग दिन अलग-अलग स्टेट में इसके मेला लगाए जाते हैं। तो उस मेले में आप जाएंगे और आप सारे डॉक्यूमेंट्स जो यहाँ पे वैलिड डॉक्यूमेंट्स जो बताए गए रहते हैं, जब लेकर आप जाते हैं तो आपको वहाँ पे कोई फर्म अलॉट किया जाता है। आप अपनी इच्छा अनुसार चाहे तो सरकारी या फिर कोई प्राइवेट कंपनी को ले सकते हैं जहाँ पे आप ट्रेनिंग करना चाहें अपने फील्ड के अनुसार, अपने ब्रांच के अनुसार। अब दोस्तों, वहाँ पे आप जब ट्रेनिंग करेंगे तो एक साल ट्रेनिंग करने के बाद आपको अप्रेंटिसशिप बोर्ड से एक वेल डिफाइंड एक साल एक्सपीरियंस की सर्टिफिकेट भी मिलती है। अब दोस्तों, इसका फ़ायदा क्या होता है, तो फ़ायदा तो पहला ये होता है कि आपको एक्सपीरियंस मिल जाता है एक साल वर्क का। दूसरा फ़ायदा ये होता है कि आपको जो सर्टिफिकेट मिलती है, तो जो बहुत सारे टेक्निकल वैकेंसी आती है, सरकारी फॉर्म आते हैं जॉब के, वहाँ पे नौकरियों में पाँच से लेकर दस परसेंट की आपको वेटेज मिलता है, यानी पाँच से दस परसेंट का छूट आपको मिलता है वैकेंसी के टाइम। तो ये बहुत बड़ी चीज़ होती है कि किसी टेक्निकल वैकेंसी में आपको फाइव टू टेन परसेंट के डिस्काउंट मिल जाता है।
दूसरा फ़ायदा तो ये दोस्तों कि जब आप ट्रेनिंग कर रहे होते हैं तो आपको Apprentice बोर्ड द्वारा कुछ पैसे भी दिए जाते हैं। जैसे कि डिप्लोमा वाले बच्चों को पच्चीस सौ रुपये महीने अगर आप सरकारी फर्म में हैं, और बीटेक वालों को पैंतीस सौ रुपये, बस ये आपको सीखने के लिए दिया जाता है। ये कोई आपको सैलरी नहीं है, बस आपको सीखने के लिए दिया जाता है। लेकिन दोस्तों अगर आप प्राइवेट जॉब करते हैं, प्राइवेट कंपनी को चुनते हैं, तो वहाँ पे कंपनियाँ आपको सिखाएंगे भी और जॉब भी देती हैं, जॉब भी कराती हैं। तो वो आपको कम से कम बारह हज़ार से लेकर चौदह हज़ार रुपये फुल वेतन भी देती हैं। तो सबसे बड़ी चीज़ तो ये है कि आप पूरा एक साल बारह हज़ार से लेकर चौदह हज़ार रुपये वहाँ पे कमा सकते हैं और अपने स्किल को भी बढ़ा सकते हैं, वर्क एक्सपीरियंस भी ले सकते हैं। दूसरी चीज़, प्राइवेट अगर फर्म में आप जाते हैं तो एक साल अप्रेंटिसशिप करने के बाद वो कंपनी आपको ऑफर करती हैं, आप चाहें तो वहाँ पे जॉब को कंटिन्यू भी कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने जैसा कि थंबनेल पे मैंने बताया था कि गरीबों के लिए क्यों वरदान है। देखो दोस्तों, मैं किसी का कोई मजाक नहीं उड़ा रहा हूँ, लेकिन मेरा कहने का मतलब ये है कि बहुत सारे स्टूडेंट आप में से ऐसे होंगे जिनकी इकोनॉमिकल कंडीशन ठीक नहीं होगी, आर्थिक दशा सही नहीं होगी। आप बस यही सोचते होंगे पॉलिटेक्निक करने के बाद मैं कहीं पे जॉब करना शुरू कर दूं। तो दोस्तों आप Apprentice से अगर प्राइवेट जॉब ले लेते, प्राइवेट कंपनी चुन लेते हैं, तो वहाँ पे आप एक साल वर्क करेंगे, आपको सैलरी मिलना स्टार्ट हो जाएगी, आप जॉब कंटिन्यू कर देंगे, आपको बारह चौदह हज़ार से आपकी सैलरी स्टार्ट हो जाएगी और आप अपनी जॉब को कंटिन्यू कर सकते हैं और अपनी दशा को बेहतर कर सकते हैं। इस तरीके से आपको जॉब भी लग जाती है, बिना कैंपस सिलेक्शन के आप एक तरीके से जॉब भी पा जा रहे हैं। वरना मैं बता दूं कि प्राइवेट जॉब भी पाना आज के समय में बहुत मुश्किल है। अगर आपका कोई रेफरेंस नहीं है, कोई पहुंच पकड़ नहीं है, तो आप प्राइवेट जॉब भी नहीं पा सकते हैं। और दोस्तों आप समझ ही सकते हैं कि अगर आपकी आर्थिक दशा ठीक नहीं है तो शायद ही कोई आपकी हेल्प कर पाएगा। तो दोस्तों ऐसे में आपको जॉब मिल जा रही है, आपको सर्टिफिकेट मिल रहा है, एक्सपीरियंस मिल रहा है, सरकार की तरफ से फंड भी मिल जाता है, और बाकी आपको क्या चाहिए। तो अप्रेंटिसशिप बहुत ही सफल एक प्रोग्राम है दोस्तों। बहुत सारे लोगों ने कैरियर इसके थ्रू बनाया। कभी भी अप्रेंटिसशिप प्राइवेट पकड़ लेते हैं तो आपको जॉब एकदम प्राइवेट में मिल जाएगी। लेकिन अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करना चाहते हैं तो कोई सरकारी फर्म चुनिए, वहाँ से कर लीजिए, साल भर का आपका कुछ पैसे भी मिल जाएंगे, ट्रेनिंग सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा, जो वैकेंसी के टाइम पे आपको फ़ायदा ही देगा। दोस्तों इसमें कभी भी लेट मत करिए, क्योंकि अप्रेंटिसशिप जो होता है फ्रेशर बच्चों को ही कराया जाता है। और अप्रेंटिसशिप के लिए रजिस्ट्रेशन या एनरोलमेंट करना बहुत ही आसान है, कुछ भी नहीं करना है। बेसिकली आपको क्रोम में जाना है और क्रोम ब्राउज़र में आपको सर्च करना है boat N R dot O R G, और इस तरीके से Apprentice बोर्ड की जो वेबसाइट है ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको जो ये स्टूडेंट सेक्शन दिख रहा है इस पर क्लिक करना है और जैसे ही आप यहाँ पे इसको क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। मैं क्लिक कर देता हूँ और तीन यहाँ पे इंटरफेस खुलेंगे, enrolment non engineering graduates, enrolment engineering technology degree. आपको दोनों में से ऊपर में से जो बीच वाला दिख रहा है इसको आपको सेलेक्ट करना है, इस वाले पे क्लिक करना है और जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन होके आ जाएगा। ओपन होने दीजिए। हाँ, यहाँ देखिए, यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है क्योंकि ये उनके लिए है जो ऑलरेडी इनरोलमेंट कर चुके हैं। तो आपको यहाँ पे आना है नीचे, और नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा रजिस्टर here. रजिस्टर हियर पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से ओपन हो जाएगा। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसके तीन स्टेप है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। तो फर्स्ट स्टेप में आपको किस तरीके से फॉर्म आया है आप यहाँ देख सकते हैं। I am dash I would like to enrol my in N A T S portal. यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपसे पूछा जाएगा कि आप एक स्टूडेंट है या फिर इंस्टीट्यूशन है या फिर आप एन इस्टेब्लिशमेंट है। तो आप एक स्टूडेंट है तो आप स्टूडेंट पर क्लिक करेंगे और दोस्तों इस तरीके से सभी जानकारियाँ क्रमशः आपको एक एक जानकारी जो है इन्फॉर्मेशन है अपनी प्रोवाइड करते जाना है। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं कि यहाँ पे गैप है, I would like to enrol my in N A T S portal. जैसे आप इस पे एरो पे क्लिक करेंगे इसमें भी ऑप्शंस आएंगे। जो भी आपकी वैलिड डिटेल है सब कुछ कंप्लीट करना है। ये थ्री लेयर का फॉर्म है, इसको फिलअप जैसे ही आप कर लेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन या एनरोलमेंट बोर्ड में हो जाएगा। दोस्तों जैसे आप स्टेट यहाँ पे चॉइस करेंगे वैसे आप जिस अप्रेंटिसशिप जोन में आएंगे ऑटोमेटिक आपका एनरोलमेंट उस जोन में हो जाएगा। पूरी जो जानकारी होती है अप्रेंटिसशिप की आपको इस वेबसाइट पे मिलती रहती है। टाइम टू टाइम यहाँ पे बताया जाएगा कि जो इसका जॉब फेयर होगा वो कहाँ पे लगने वाला है। जैसे ही जॉब फेयर होता है तो इसमें आपको डॉक्यूमेंट्स दिया गया रहता है। आप जैसे फॉर्म को फिलअप करेंगे, जब फॉर्म आपका फिलअप होगा तो वहाँ पे लिख देगा कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको फेयर में ले जाना रहेगा। तो जहाँ पे जॉब फेयर चलेगा, जब अप्रेंटिसशिप की काउंसलिंग वहाँ चलेगी, जाएंगे तो उस डॉक्यूमेंट्स को दिखाएंगे, आपकी काउंसलिंग कराई जाएगी। वहाँ पे आपको फॉर्म सेलेक्ट करना रहेगा कि आप गवर्नमेंट फॉर्म में जाना चाहते हैं या फिर प्राइवेट। तो दोस्तों आई होप कि ये वीडियो में बहुत सारी आपको जानकारी मिली होगी, पूरी अप्रेंटिसशिप आपको समझ में आ गई होगी कि अप्रेंटिस होता क्या है। तो दोस्तों ऐसे और वीडियो के लिए Wifi Knowledge World चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। और ये है वीडियो का अंत। God bless you all.